Welcome to Priyansi Study Point. Hello दोस्तों, सामान्य ज्ञान के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम उन प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और पूछे जाते रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या है? ऑप्शन है हमारा ए, जनता के प्रतिनिधि का प्रभुत्व, ऑप्शन बी विधि शीर्ष का प्रभुत्व, ऑप्शन सी राज्य के शीर्ष का प्रभुत्व एवं ऑप्शन डी जनता का प्रभुत्व। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी जनता का प्रभुत्व। लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या है? तो ये जनता का प्रभुत्व है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, संवैधानिक राजसी का अर्थ है। संवैधानिक राजसी का अर्थ है, ऑप्शन है हमारा ए राजा द्वारा संविधान की रचना रचना करना, ऑप्शन बी राजा द्वारा संविधान को परिभाषित करना, ऑप्शन सी संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग, ऑप्शन डी है जनता द्वारा राजा का चुना जाना। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग, ये हमारा सही उत्तर है। हमारा अगला प्रश्न है, सरकार के संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? ऑप्शन है हमारा A America, B Britain, C है आयरलैंड एवं डी है रूस। तो इसका सही उत्तर है बी ब्रिटेन। सरकार के संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? तो ये ब्रिटेन से लिया गया है। हमारा अगला प्रश्न है, हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? ऑप्शन है हमारा ए एक तंत्र, बी है धनिक तंत्र, सी है राजतंत्र एवं डी है अल्पतंत्र। तो ये है सही इसका उत्तर है अल्पतंत्र। किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? तो ये अल्पतंत्र में अधिक लोगों पर शासन किया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, उस देश का नाम बताएं जिसमें संशोधन के लिए प्रक्रियाओं की संवैधानिक सुविधाओं को भारत से उधार लिया गया था। ऑप्शन है हमारा ए ब्रिटेन, बी है अमेरिका, सी है दक्षिण अफ्रीका एवं डी है जर्मनी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ये प्रश्न सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं दोस्तों और पूछे जाते रहे हैं। हमारा अगला प्रश्न है, लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए कौन सा कारक आवश्यक है? लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए कौन सा कारक आवश्यक है? ऑप्शन है हमारा ए सशक्त सैन्य बल, ऑप्शन बी है व्यक्ति।
सही उत्तर है ऑप्शन बी व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान। लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान ये कारक आवश्यक है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन से संविधान से राजनीति विषयक निर्देशक तत्व अपनाए गए हैं? ऑप्शन है हमारा ए अमेरिकी संविधान, ऑप्शन बी ब्रिटिश संविधान, ऑप्शन सी आयरिश संविधान एवं ऑप्शन डी फ्रांसीसी संविधान। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आयरिश संविधान। कौन से संविधान से राजनीति विषयक निर्देशक तत्व अपनाए गए हैं? तो आयरिश संविधान से अपनाए गए हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किस देश से भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप को प्राप्त किया है? ऑप्शन है हमारा A USSR, option B UK यानी United Kingdom, option C USA, US यानी अमेरिका, ऑप्शन डी जापान। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यूएस, यूएस यानी अमेरिका। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा अगला प्रश्न है, भारत में संविधान की उद्देशिका में धर्मनिरपेक्ष शब्द कौन से संविधान द्वारा जोड़ा गया? ऑप्शन है हमारा ए इकतालीसवां संविधान संशोधन, ऑप्शन बी बयालीसवां संविधान संशोधन, ऑप्शन सी तैंतालीसवां संविधान संशोधन एवं ऑप्शन डी चौवालीसवां संविधान संशोधन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बयालीसवां संविधान संशोधन। भारत में संविधान की उद्देशिका में धर्मनिरपेक्ष शब्द बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रस्तावना की कौन सी विशेषता में कहा गया है कि किसी भी सह नागरिक के साथ गौण व्यवहार नहीं करना चाहिए? गौण व्यवहार नहीं करना चाहिए। ऑप्शन है हमारा ए न्याय, बी है अधिकार और सी है समानता एवं डी है भाईचारा। तो इसका सही उत्तर है डी भाईचारा, ये सही उत्तर है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने संवैधानिक उपचार के अधिकार को भारतीय संविधान के हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है? हमारा ऑप्शन है दोस्तों इसका ए है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सी है पंडित जवाहरलाल नेहरू एवं डी है सरदार पटेल। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। किसने संवैधानिक उपचार के अधिकार को भारतीय संविधान के हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है? तो ये दी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दिया है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की उद्देशिका में बंधुता शब्द का तात्पर्य किससे है? भारतीय संविधान की उद्देशिका में बंधुता शब्द का तात्पर्य किससे है? ऑप्शन है हमारा ए मित्रता, बी राजयत्व, सी प्यार मोहब्बत एवं डी भाईचारे। तो इसका सही उत्तर है डी भाईचारे। बंधुता का मतलब भाईचारा ही होता है दोस्तों।
अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसका माना जाता है? भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसका माना जाता है? ऑप्शन है हमारा ए यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के संविधान का, ऑप्शन बी सोवियत रूस का संविधान, ऑप्शन सी ब्रिटिश संविधान एवं ऑप्शन डी भारत सरकार अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम 1935। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भारत सरकार अधिनियम 1935। भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव जो है ये भारत सरकार अधिनियम 1935 का है। हमारा अगला प्रश्न, भारतीय संविधान की एक मुख्य विशेषता नहीं है। ऑप्शन है हमारा ए अर्धसंघीय, ऑप्शन बी शक्ति का पृथक्करण, ऑप्शन सी मौलिक अधिकार एवं ऑप्शन डी अल्पतंत्र। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अल्पतंत्र, ये सही ऑप्शन है। हमारा अगला प्रश्न है, इनमें से कौन भारत को एक सेक्युलर राज्य के रूप में वर्णित करता है? इनमें से कौन भारत को एक सेक्युलर राज्य के रूप में वर्णित करता है? ऑप्शन है हमारा ए निर्देशक सिद्धांत, बी है प्रस्तावना, सी है संघ सूची एवं डी है राज्य सूची। तो इसका सही उत्तर है प्रस्तावना। इनमें से कौन भारत को एक सेकुलर राज्य के रूप में वर्णित करता है? तो ये प्रस्तावना जो है ये वर्णित करती है। और दोस्तों प्रस्तावना ये संविधान का एक अभिन्न अंग है, बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रस्तावना है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर कीजिए, जिससे आपके दोस्त भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।